बापू की आत्मकथा Satya Ke Prayog के पिछले अध्याय में आपने सुना कि सत्याग्रह आश्रम को स्थापित हुए अभी कुछ ही समय हुआ था कि एक अंत्यज परिवार वहां रहने आ पहुंचा। इस परिवार के विरुद्ध नाराजगी दर्ज कराने हेतु आश्रम को पैसों की मदद मिलना बंद हो गई, परंतु ईश्वर ने मदद भेजी। एक सेठ जी आए और तेरह हजार रुपये देकर चले गए। तो आइए इसी कड़ी में सुनते हैं महात्मा गांधी की आत्मकथा सत्य के प्रयोग से अध्याय गिरमिट की प्रथा।
अब नए बसे हुए और भीतरी तथा बाहरी तूफानों में से उबरे हुए आश्रम को छोड़कर यहां गिरमिट प्रथा पर थोड़ा विचार कर लेने का समय आ गया है। गिरमिटिया यानी वे मजदूर जो पांच बरस या इससे कम की मजदूरी के इकरारनामे पर सही करके हिंदुस्तान के बाहर मजदूरी करने गए हों। नेटाल के ऐसे गिरमिटियों पर लगा तीन पौंड का वार्षिक कर सन 1914 में उठा लिया गया था, पर गिरमिट की प्रथा अभी तक बंद नहीं हुई थी। सन 1916 में भारत भूषण पंडित मालवीय जी ने यह प्रश्न धारा सभा में उठाया था और लॉर्ड हार्डिंग ने उनका प्रस्ताव स्वीकार करके घोषणा की थी कि समय आने पर इस प्रथा को नष्ट करने का वचन मुझे सम्राट की ओर से मिला है। लेकिन मुझे तो स्पष्ट लगा कि इस प्रथा का तत्काल ही बंद करने का निर्णय होना चाहिए। हिंदुस्तान ने अपनी लापरवाही से बरसों तक इस प्रथा को चलने दिया था। मैंने माना कि अब इस प्रथा को बंद कराने जितनी जागृति लोगों में आ गई है। मैं कुछ नेताओं से मिला, कुछ समाचार पत्रों में इस विषय में लिखा और मैंने देखा कि लोकमत इस प्रथा को मिटा देने के पक्ष में है। क्या इसमें सत्याग्रह का उपयोग हो सकता है? मुझे इस विषय में कोई शंका नहीं थी, पर उसका उपयोग कैसे किया जाए सो मैं नहीं जानता था। इसी बीच वायसरॉय ने समय आने पर शब्दों का अर्थ समझाने का अवसर खोज लिया। उन्होंने घोषित किया कि दूसरी व्यवस्था करने में जितना समय लगेगा उतने समय में ये प्रथा उठा दी जाएगी। इसलिए जब सन 1917 के फरवरी महीने में भारत भूषण पंडित मालवीय जी ने गिरमिट प्रथा सदा के लिए समाप्त कर देने का कानून बड़ी धारा सभा में पेश करने की इजाजत मांगी तो वायसरॉय ने वैसा करने से इनकार कर दिया। इसलिए इस प्रश्न के संबंध में मैंने हिंदुस्तान में घूमना शुरू किया।
भ्रमण आरंभ करने से पहले मुझे वॉयसरॉय से मिल लेना उचित मालूम हुआ। उन्होंने तुरंत ही मुझे मिलने की तारीख भेजी। उस समय मिस्टर मेफी, अब सर जॉन मेफी के साथ मेरा अच्छा संबंध स्थापित हो चुका था। लॉर्ड चेम्सफर्ड के साथ संतोषजनक बातचीत हुई। उन्होंने निश्चयपूर्वक तो कुछ न कहा, पर मुझे उनकी मदद की आशा बंधी। भ्रमण का आरंभ मैंने बंबई से किया। बंबई में सभा करने का जिम्मा मिस्टर जहांगीर पिटीट ने अपने सिर लिया। इंपीरियल सिटीजनशिप एसोसिएशन के नाम से सभा हुई। उसमें डॉक्टर रीड, सर लल्लू भाई शामलदास, मिस्टर नटराजन आदि शामिल थे। मिस्टर पिटीट तो थे ही। प्रस्ताव में गिरमिट प्रथा बंद करने की विनती करनी थी। प्रश्न ये था कि वो कब बंद की जाए। तीन सुझाव थे, जितनी जल्दी हो सके, इकतीसवीं जुलाई तक और तुरंत। इकतीसवीं जुलाई का मेरा सुझाव था। मुझे तो निश्चित तारीख की जरूरत थी ताकि उस अवधि में कुछ ना हो तो यह सोचा जा सके कि आगे क्या करना है या क्या हो सकता है। सर लल्लू भाई का सुझाव तुरंत शब्द रखने का था। उन्होंने कहा, इकतीसवीं जुलाई की अपेक्षा तुरंत शब्द अधिक शीघ्रता सूचक है। मैंने समझाने का प्रयत्न किया कि जनता तुरंत शब्द को नहीं समझ सकती। जनता से कुछ काम लेना हो तो उसके सामने निश्चयात्मक शब्द होना चाहिए। तुरंत का अर्थ तो सब अपनी अपनी इच्छा के अनुसार करेंगे। सरकार उसका एक अर्थ करेगी, जनता दूसरा। इकतीसवीं जुलाई का अर्थ सब एक ही करेंगे और इस तारीख तक मुक्ति न मिली तो हमें क्या कदम उठाना चाहिए सो हम सोच सकेंगे। ये दलील डॉक्टर रीड के गले तुरंत उतर गई। अंत में सर लल्लू भाई को भी इकतीसवीं जुलाई पसंद आई और प्रस्ताव में ये तारीख रखी गई। सार्वजनिक सभा में ये प्रस्ताव पेश किया गया और सर्वत्र इकतीसवीं जुलाई की सीमा अंकित हुई। बंबई से श्री जायज पिटीट के अथक परिश्रम से स्त्रियों का एक डेपुटेशन वायसरॉय के पास पहुंचा। उसमें लेडी ताता, स्वर्गीय दिलशाह बेगम आदि महिलाएं थीं। सब बहनों के नाम तो मुझे याद नहीं है, पर इस डेपुटेशन का बहुत अच्छा प्रभाव पड़ा था और वायसरॉय ने उन्हें आशाजनक उत्तर दिया था। मैं कराची, कलकत्ता आदि स्थानों पर भी हो आया था। सब जगह अच्छी सभाएं हुई थीं और लोगों में सर्वत्र खूब उत्साह था। आंदोलन आरंभ करते समय मुझे ये आशा नहीं थी कि ऐसी सभाएं होंगी और उनमें लोग इतनी संख्या में उपस्थित होंगे। इन दिनों मेरी यात्रा अकेले ही होती थी, इस कारण अनोखे अनुभव प्राप्त होते थे। खुफिया पुलिस वाले तो मेरे पीछे लगे ही रहते थे। उनके साथ मेरा झगड़ा होने का कोई कारण ही नहीं था। मुझे तो कोई बात छिपानी नहीं थी। इससे वे मुझे परेशान नहीं करते थे और न मैं उन्हें परेशान करता था। सौभाग्य से उस समय मुझे महात्मा की छाप नहीं मिली थी। यद्यपि जहां मैं पहचान लिया जाता था वहां इस नाम का घोष जरूर होता था।
एक बार रेल में जाते हुए कई स्टेशनों पर खुफिया पुलिस वाले मेरा टिकट देखने आते और नंबर वगैरह लेते रहते थे। उनके प्रश्नों का उत्तर मैं तुरंत ही दे देता था। साथी यात्रियों ने मान लिया था कि मैं कोई सीधा साधा साधु या फकीर हूँ। जब दो चार स्टेशनों तक खुफिया पुलिस वाले आए तो यात्री चिढ़ गए और उन्हें गालियाँ देकर धमकाया, इस बेचारे साधु को नाहक क्यों सताते हो? फिर मेरी ओर मुड़कर बोले, इन बदमाशों को टिकट मत दिखाओ। मैंने इन यात्रियों से धीमी आवाज़ में कहा, उनके टिकट देखने से मुझे कोई परेशानी नहीं होती। वे अपना कर्तव्य करते हैं, उससे मुझे कोई कष्ट नहीं होता। खुफिया पुलिस वालों की तो मुझे कोई तकलीफ़ नहीं मालूम हुई, पर रेल की भीड़ की तकलीफ़ का मुझे लाहौर से दिल्ली के बीच कड़वे से कड़वा अनुभव हुआ। कराची से कलकत्ते मुझे लाहौर के रास्ते जाना था। लाहौर में ट्रेन बदलनी थी। वहाँ की ट्रेन में मेरी कहीं दाल गलती नहीं थी। यात्री ज़बरदस्ती अपना रास्ता बना लेते थे। दरवाज़ा बंद होता तो खिड़की में से अंदर घुस जाते थे। मुझे कलकत्ते निश्चित तारीख पर पहुँचना था। ट्रेन खो देता तो मैं कलकत्ते पहुँच ना पाता। मैं जगह मिलने की आशा छोड़ चुका था। कोई मुझे अपने डिब्बे में आने न देता था। आखिर एक मजदूर ने मुझे जगह ढूंढते देखकर कहा, मुझे बारह आने दो तो जगह दिला दूँ। मैंने कहा, मुझे जगह दिला दो तो ज़रूर दूँगा। बेचारा मजदूर यात्रियों से गिड़गिड़ा कर कह रहा था, पर कोई मुझे लेने को तैयार न होता था। ट्रेन छूटने ही वाली थी कि एक डिब्बे के कुछ यात्रियों ने कहा, यहाँ जगह नहीं है, लेकिन इसके भीतर घुसा सकते हो तो घुसा दो, खड़ा रहना होगा। मजदूर मेरी ओर देखकर बोला, क्यों जी? मैंने हाँ कहा और उसने मुझे उठाकर खिड़की में अंदर डाल दिया। मैं अंदर घुसा और उस मजदूर ने बारह आने कमा लिए। मेरी रात मुश्किल से बीती। दूसरे यात्री ज्यों त्यों करके बैठ गए। मैं ऊपर वाली बैठक की जंजीर पकड़कर दो घंटे खड़ा ही रहा। इस बीच कुछ यात्री मुझे धमकाते ही रहते थे, अजी अब तक क्यों नहीं बैठते हो? मैंने बहुतेरा समझाया कि कहीं जगह नहीं है, पर उन्हें तो मेरा खड़ा रहना ही सहन नहीं हो रहा था। यद्यपि वे ऊपर की बैठकों पर आराम से लंबे होकर पड़े थे, बार बार मुझे परेशान करते थे। जितना मुझे परेशान करते थे, उतनी ही शांति से मैं उन्हें जवाब देता था। इससे वे कुछ शांत हुए, मेरा नाम धाम पूछा। जब मुझे नाम बतलाना पड़ा, तब वे शर्माए, मुझसे माफ़ी मांगी और मेरे लिए अपनी बगल में जगह कर दी। सब्र का फल मीठा होता है, कहावत की मुझे याद आई। मैं बहुत थक गया था, मेरा सिर घूम रहा था। बैठने के लिए जगह की जब सचमुच ज़रूरत थी, तब ईश्वर ने दिला ही दी। इस तरह मैं टकराता और धक्का मुक्की बर्दाश्त करता हुआ समय पर कलकत्ते पहुँच गया। कासिम बाज़ार के महाराज ने मुझे अपने यहाँ उतरने का निमंत्रण दे रखा था। कलकत्ते की सभा के अध्यक्ष भी वही थे। कराची की ही तरह कलकत्ते में भी लोगों का उत्साह उमड़ा पड़ता था। कुछ अंग्रेज़ भी सभा में उपस्थित थे।
इकतीसवीं जुलाई के पहले गिरमिट की प्रथा बंद होने की सरकारी घोषणा हुई। सन अठारह सौ चौरानवे में इस प्रथा का विरोध करने वाला पहला प्रार्थना पत्र मैंने तैयार किया था और ये आशा रखी थी कि किसी दिन ये अर्ध गुलामी अवश्य ही रद्द होगी। अठारह सौ चौरानवे से शुरू किए गए इस प्रयत्न में बहुतों ने सहायता की, पर यह कहे बिना नहीं रहा जाता कि इसके पीछे शुद्ध सत्याग्रह था। इसका विशेष विवरण और इसमें भाग लेने वाले पात्रों की जानकारी पाठकों को दक्षिण अफ्रीका के सत्याग्रह का इतिहास में अधिक मिलेगी।
अभी आप सुन रहे थे महात्मा गाँधी की आत्मकथा सत्य के प्रयोग से अध्याय गिरमिट की प्रथा। वाचन स्वर था जैनेन्द्र सिंह का, प्रस्तुतकर्ता निशा भारद्वाज।